हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप सब? तो आज मैं आपके लिए लेके आया indian art and culture के ऊपर लेक्चर नंबर 10, पार्ट नंबर 10, जिसमें हम डिस्कस करेंगे जो हमारा आर्ट सेक्शन है उसको हमने तीन पार्ट्स में बांटा है, that is your performing art, visual art और लिटरेरी आर्ट। परफॉर्मिंग आर्ट हमारा कंप्लीट हो चुका है, विजुअल आर्ट हमने पकड़ा था, उसकी जो फर्स्ट सब सेक्शन थी that is your Indian painting. उस indian painting को हमने दो पार्ट्स में बांटा था, that is your murals and miniature. जो लास्ट लेक्चर था that is your part number 9, उसमें हमने मोरल्स को कंप्लीट कर लिया था। उसके बारे में मैंने आपको कंप्लीट बता दिया, जो आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से रेलिवेंट इन्फॉर्मेशन थी वो मैंने आपको बता दी है। होप सो आप सभी ने वो पुराने लेक्चर देखे होंगे। अगर अभी तक आपने वो लेक्चर नहीं देखे, ऊपर आपको आई बटन पे प्रोवाइडेड है, आप उधर से देख सकते हो, क्योंकि हमारा मोटो यही है कि आपको कंसेप्ट पकड़ना है। आपने जो जो मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूं वो आप उसे पकड़िए और उसके बाद एमसीक्यू मैक्सिमम टू मैक्सिमम कीजिए। और आज का जो सेशन है उसमें हम डिस्कस करने वाले हैं that is your miniature painting. ये जो टॉपिक है ये मैं बता दूं बड़ा लेंथी भी है, इसमें बड़े ज़्यादा स्कूल्स आ जाते हैं, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है। तो जो मेन एलिमेंट्स रहेंगे जो आपके एग्जाम में स्ट्राइक करेंगे, जिसके रिलेटेड आपको एमसीक्यू आने के चांसेस हैं, वो मैं आपको इसमें बताऊंगा। और एंड में आज का जो सेशन का मेन थीम रहेगा, एंड में आपको साथ में एमसीक्यू भी दिए हैं मैंने, ताकि हम वो एमसीक्यू सॉल्व करें और हमें पता चल सके कि इसके रिलेटेड कैसे एमसीक्यू आएंगे। तो चलो स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं, जो भी इस चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारे एंड से कोई भी नया अपडेट आए या कोई न्यू वीडियो अपलोड हो आप तक सबसे पहले पहुंचे। अब थोड़ा सा क्विक रिकैप ले लेते हैं, विद इन 2 मिनट्स में हम इसको जो हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था उसका एक रिवाइज कर लेते हैं। हमने पढ़ा था sir Indian painting is of two types, that is your murals and miniature. Mural sir आपने बताया था ये मॉरस वर्ड से बना है जिसका मतलब है वॉल। मोस्ट इंपॉर्टेंट बनता है कि नहीं ऐसा क्वेश्चन? हाँ जी सर बनता है। अब मोरल्स कौन सी पेंटिंग थी? थ्री डायमेंशनल पेंटिंग थी, वो हम वॉल पे बनाते थे, बड़ी बड़ी तस्वीरें थी, उसमें मूर्तियां बनती थी, तो ये चीज हमारा था। मोरल्स के बाद हमने उसमें पढ़े थे कुछ उसके examples, that is Ajanta caves, Bagh caves, आपके कैलाश टेम्पल, एलोरा केव्स, ठीक है, ये सब कुछ हमने पढ़े थे। That is Ajanta caves in Maharashtra, ये मैंने आपको बताया था। बाकी ये 29 केव्स है, 25 is for residential caves and 4 is for prayer halls. और ये यूनेस्को ने इसे कब डेजिग्नेशन दी थी? 1983 में। अगला, अगला हमने पढ़ा था एलोरा केव्स। एलोरा केव्स में आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट जो क्लास आ जाता है कैलासनाथ माउंटेन, जो नेम हमने दिया था उसे कैलाश रेंज ऑफ हिमालय में, हिमालय के से नाम उसको दिया था, where the Hindu god Shiva reside, जिधर शिव जी भगवान रहते थे। और इसको भी मान्यता कब दी गई यूनेस्को के द्वारा? 1983 में। और इसकी आप केव्स पढ़ सकते हो, 34 है, 17 for Brahmanical, 12 for Buddhist and 5 for Jain. फिर हमने बाघ केव पढ़ा, बाघ केव के बाद नायिका पेंटिंग पढ़ी, देन बदामी केव पढ़ा, ठीक है। ये कुछ हमने पढ़ी थी, या आप पढ़ सकते हो, मैं आपको पीडीएफ या टेलीग्राम पर प्रोवाइड कर दूंगा, या आप हमारा लास्ट लेक्चर देख सकते हो, उधर से पढ़ सकते हो। फिर ये मैंने आपको इधर एमसीक्यू देते तो उसके आंसर मैं बताता हूँ। Mural painting is 3 dimension. Which of the following cave painting is focused on the life of Buddha and Jatakas? तो that is Ajanta murals. Ajanta murals वो थी जिन्होंने बुद्धिस्ट लाइफ पे फोकस किया, उनका मेन थीम था। अगला था which of the following is type of Indian mural painting, तो इंडियन टाइप मुरल पेंटिंग ये सभी की सभी हैं। तो चलो आगे बढ़ते हैं। आज का टॉपिक हमारा miniature, the second sub type of Indian painting. तो मिनिएचर वर्ड जो है वो एक मैनियर वर्ड से आया है, जिसका मतलब है टू कलर विद मिनिमम या मिनिमम लिख दीजिए और, और रेड लीड, ठीक है। ये चीज आपने याद रखना है, आपसे पूछा जा सकता है आप मिनिएचर तो पढ़ रहे हैं, लेकिन जो ये मिनिएचर शब्द है ये कहां से लिया गया है? ये एक लेटिन वर्ड से लिया गया है। लेटिन वर्ड से लिया गया है, कौन से लेटिन वर्ड से लिया गया है? दैट इज मिनिएचर। और इसका मतलब क्या है? टू कलर विद मिनिमम। ये एक छोटी छोटी पेंटिंग है, वो जो थी हम बड़ी बड़ी दीवारों पे बनाते थे, दीवारें खुली खुली हैं, हम बड़ी बड़ी पेंटिंग बना देते थे, उधर बड़ी बड़ी मूर्तियां बना देते थे, अपनी कलाकृतियां कर देते थे, तो वो चीज हमारी कहलाती थी मुरैल्स। लेकिन अब मिनिएचर आ गया, मिनिएचर में हम किताबों में बनाएंगे, इसके छोटे छोटे पेजेस में बनाएंगे, लीव्स पे बनाएंगे, पाम्स पे बनाएंगे, उसको हम क्या बोलेंगे? Miniature. Miniature painting are fine looking handmade painting. These painting are quite colourful but small in size. तो एक एमसीक्यू, एक क्वेश्चन इधर से बन जाता है that miniatures are small paintings are large painting, then then murals. तो लार्ज आएगा कि स्मॉल आएगा? स्मॉल। जो मोरल्स है वो बड़ी बड़ी हैं, लेकिन जो मिनिएचर्स हैं वो छोटी छोटी हैं। अभी आपको इसके क्राइटेरिया भी बताऊंगा कि आ, किन कंडीशंस पे क्यों उसे मिनिएचर बोला जाएगा, कि उसको मोरल्स बोला जाएगा, वो कुछ कंडीशंस रखी गई हैं, वो आपको पता होनी चाहिए। आगे बात होती है the best part of the painting is complex and delicate brush work which gives a distinctive identity, ठीक है, ब्रश वर्क पे डिपेंड होता था। और miniature are handmade, they are mainly obtained from pure gold, ठीक है, पूरा असली सोने का इस्तेमाल किया जाता है, उसे पिघला कर, सिल्वर पुराने जमाने में, ठीक है, आज के जमाने में अगर बात करें तो वो अलग है थोड़ा। तो many minerals, vegetables, precious stones, indigo and conch shells, ठीक है, इसका यूज किया जाता है, ये भी आपको याद रखना है। कुछ इसमें से पॉइंट्स हैं जो आपको बस एक तरह से पढ़ने हैं, एग्जाम में अपने आप आपको याद आ जाएंगे, सर ने बताया था ऐसा, ठीक है, वो लर्न करने वाला वो नहीं प्रोसेस। अब बात आती है किस चीज को हम मिनिएचर बोलेंगे, कौन सी पेंटिंग को हम miniature painting में डालेंगे, ठीक है। तो वो पेंटिंग के दो कंडीशंस हैं, दो क्राइटेरिया हैं जो आपने याद रखने हैं। अगर तो पेंटिंग आपकी 25 स्क्वायर इंची से छोटा है, या 25 स्क्वायर इंचेस बोलो या 100 स्क्वायर सेंटीमीटर बोलो, ठीक है, या तो 25 स्क्वायर इंचेस से छोटा है या तो 100 स्क्वायर सेंटीमीटर से छोटा है, तो उसको हम बोलेंगे मिनिएचर। दूसरा चीज, अगर वो अपने एक्चुअल साइज, ठीक है, समझ लो मैं कोई मूर्ति बना रहा हूं, वो अपनी मूर्ति से उसका छठवां हिस्सा है, सिक्स्थ पार्ट है। अगर समझ लो मेरी एक मूर्ति है 60 मीटर की, तो जो इसका मिनिएचर होगा वो 10 मीटर से बड़ा नहीं होना चाहिए, ठीक है। Subjects are depicted in one by six actual size, उसके एक्चुअल साइज में उसका छठवां हिस्सा होना चाहिए, छठा हिस्सा होना चाहिए, ठीक है। या आप ये भी कह सकते हो, या आप कह सकते हो उसका जो मेन थीम है, सब्जेक्ट हो गया उसका मेन थीम, मतलब उसका ये दो कंडीशन आपने याद रखनी है, एक 25 स्क्वायर इंचेस और sir one by six actual size, जो उसका एक्चुअल साइज है उसका वन बाई सिक्स होना चाहिए, ठीक है। होप सो क्लियर होगा। आगे बात करें फिर बढ़ते हैं आगे। अब फीचर्स पढ़ते हैं, ज्यादा मैं इसमें टाइम नहीं वेस्ट करूंगा, ऊपर हम पढ़ चुके हैं, यही मैंने बोल्ड किया हुआ है। तो मिनिएचर्स में जो कलर यूज हो रहा है आप देख सकते हो, सेम ऊपर आ गया। Painting of this style associated with ragas हमने पढ़ा था म्यूजिक में, ठीक है, आप सभी को याद दिला दूं that pillars of Indian music are swar, taal and raga, ठीक है। तो ये राग पे डिपेंड है, वही कह रहा है ये, ठीक है। तो ये चीज है आपने जो याद रखनी है एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू से। तो ये किससे एसोसिएट करता है, that from raga, the melodious of Indian classical music. आगे बात करता है the painting of this style, इसमें मैक्सिमम रॉयल लाइफ को बताया गया या कॉमन लाइफ को बताया गया, ठीक है। लाइफ क्योंकि आहिस्ता आहिस्ता अब डिपिक्शन ऑफ लाइफ ही शो हो रही थी। पहले जो हमने पढ़ी वो मूर्तियों में आपके मान सकते हो कि रिलीजियस ज्यादा थी, इसमें भी रिलीजियस है, इसमें भी रिलीजन को मान्यता दी जा रही है, ठीक है। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जब इसका और आगे हम बढ़ेंगे तो इसमें क्या होगा, इंसानों ने अपनी पिक्चरें बनाने बैठ गए, अपने राजाओं की लाइफ बनाने में, रॉयल लाइफ लिखिए ना, रॉयल लाइफ बनाने बैठ गए, बड़े बड़े महल के अंदर एक रानी बैठी हुई है, ऐसी पिक्चरें बनने लगी। Miniature painting are made on a small scale, especially for books or album. These are executed on materials such as paper and cloth. तो ये भी आपको एमसीक्यू आ सकता है कि मिनिएचर को किस पे बनाया जाता है। आपसे पूछा जाता है मिनिएचर को क्या वॉल पे बनाया जाता है, आपने बोला नो सर, मिनिएचर वॉल पे नहीं बनाया जाता, वो मोरल्स बनाई जाती है। तो मिनिएचर किस पे बनाई जाती है सर, बुक्स पे बना सकते हो, एल्बम पे बना सकते हो सर, पेपर पे बना सकते हो और क्लोथ पे बना सकते हो। कोई भी छोटी छोटी चीज किसी भी भाई पाम पे भी बना सकते हो आप, ठीक है।
वो भी मिनिएचर का ऑप्शन हो सकता है। अब जो मोस्ट इंपॉर्टेंट, मोस्ट कॉम्प्लिकेटेड, मैं कॉम्प्लिकेटेड के साथ साथ थोड़ा सा कहूंगा कि आप कह सकते हो कि बोरिंग भी है, ठीक है, लेकिन फिर भी मैं ट्राई करूंगा कि आप तक इंटरेस्टिंग वे में पहुंचा सकूं, आपको याद करा सकूं, लेक्चर के एंड तक आप तक ये सब कुछ आपके दिमाग में बैठ गया हो। कोशिश मेरी पूरी रहेगी, अगर कुछ कमी पेशी रह जाएगी तो सॉरी फॉर दैट। अब आता है मिनिएचर स्कूल इन इंडिया, इसके कुछ स्कूल्स, ठीक है, मतलब जहां पे इसकी शुरुआत हुई, कैसे कैसे ये आगे बढ़ा, आगे आगे जब जैसे बढ़ा तो क्या इसमें कैसे कैसे इसमें इनोवेशंस हुई, क्या क्या नई नई चीजें आई, वो चीज हम इसमें पढ़ेंगे। पहला स्कूल आ जाता है पाला स्कूल। पहला स्कूल कौन सा आ गया? Pala school. Pala school use natural colour of painting human skin. They developed pictures on paper manuscripts and wooden cover palm leaf. तो क्या बोलता है पाला स्कूल में, पाला स्कूल का जो मेन चीज थी वो उसमें जो कलर यूज किए, नेचुरल कलर यूज किए, नेचर वाले कलर यूज किए, कोई आर्टिफिशियल प्रोडक्ट का यूज नहीं किया। आगे बोलता है वही आपका आ गया सेम कि हाँ क्या क्या मटेरियल किस पे बना, वुडन पे बना दिया, पेपर मैनुस्क्रिप्ट पे बना दिया, पाम लीफ पे बना दिया। फ्लैट हेड्स थे इसमें, सोनरस फिनिशिंग लाइन थी, attention of mostly lone human figure थी, and painting with no name are the features of this school painting. तो आपने इसका नोट कैसे बनाया, देखो आपने लिखना ऊपर पाला स्कूल लिख दिया, साथ साथ लिखते रहो, पाला स्कूल लिखा, नीचे एक बुलेट डालो, बुलेट में पहला पॉइंट लिखो नेचुरल कलर, बस इतना लिखना है। मैंने पूरा सेंटेंस लिखा है क्योंकि मैं नोट्स प्रोवाइड करता हूं, तो नोट्स आपको क्योंकि आने वाले एग्जाम में भी मदद करेंगे, लेकिन अगर आप अपने नोट्स बना रहे हो वो ज्यादा बेटर है। मेरे नोट्स ऐसे ही हैं, फिर वो फीके पड़ जाएंगे आपके नोट्स के सामने, मैं गारंटी देता हूं, ठीक है। आप अपने नोट्स बनाइए। तो पहला बुलेट पॉइंट क्या आएगा, नेचुरल कलर। दूसरा बुलेट पॉइंट में आप क्या डालोगे, दैट uh, इसमें ये वाला बुलेट पॉइंट इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसमें आप यही घुसा सकते हो कि हाँ मिनिएचर कहाँ कहाँ पे बनाई गई, तो हर जगह पे ही बनी बनी है एक तरह की। और जो main feature, next point important जाएगा पाला स्कूल का, दैट इसमें अकेले अकेले इंसान को दिखाया जाता था, पेंटिंग को एक्चुअल में कोई नाम नहीं दिया जाता। आपको मैं बता दूं, पेंटिंग को जैसे मोनालिसा की पेंटिंग है उसको नाम दिए गए मोनालिसा, ठीक है। तो उस टाइम का ये था कि नाम नहीं दिया जाता, बना दी तो बना दी, ये हिसाब था, ठीक है। Flat heads, sonorous finishing line and attention on mostly, ये आपने कुछ फीचर्स लिखने हैं, ठीक है। पाला स्कूल था, अभी थोड़ी शुरुआत हुई है, अभी आगे बढ़ने तो आपको कहानी पूरी समझ आएगी। अब पाला स्कूल के बाद आता है Jaina miniature school. In this school excessive emphasis was given on the style and stylish figure of women, use of strong pure colours, heavy gold outline, square shaped heads, hands and large eyes were the unique characteristics of the school. In Rajasthani and Mughal painting also the impact of Jaina painting is seen. अब क्या था, आप इधर से इमेज से देख सकते हो, ये इमेज में क्या था, इसमें क्या था, वुमेन को दर्शाया गया मैक्सिमम, ठीक है, सभी में नहीं, एक्सेसिव एम्फेसाइज जो था ज्यादा मैक्सिमम ज्यादातर वुमेन के ऊपर एम्फेसाइज था। और जो प्योर कलर्स का यूज किया गया और गोल्ड आउटलाइंस देख सकते हो, मैक्सिमम गोल्डिश कलर में है, गोल्डिश रेडिश कलर है। और स्क्वायर शेप्ड हैंड्स थे और साथ में एनलार्ज आईज थी, ठीक है, आप आईज देख सकते हो बड़ी एनलार्ज थी, ठीक है, हैंड्स भी देख सकते हो थोड़े स्क्वेरिकल शेप दिया हुआ है इन्होंने, तो यही चीज़ आपने याद रखनी है। और इसमें थोड़ा सा बुद्धिज्म आ गया, ठीक है, जैनिज्म आ गया, आप ये देख सकते हो। तो यही चीज़ आपने याद रखनी है कि इसके ये यूनिक करेक्टरिस्टिक्स है स्कूल के। नेक्स्ट हम बात करते हैं, और ये जो सेकंड पॉइंट है ये आपको आने वाले दो तीन मिनट में पता चल जाएगा, ठीक है, ये वेट कीजिए, राजस्थानी और मुगल पेंटिंग जब हम पढ़ेंगे उसमें आपको क्लियर हो जाएगा। आगे बात करते हैं अपभ्रंशा स्कूल, ठीक है, अपभ्रंशा स्कूल क्या कहता है, तो क्या कहता है अपभ्रंशा स्कूल, वो उसका जो मेन चीज है आपने जो याद रखनी है, ये पाला स्कूल का एक काउंटर पार्ट आ गया, लेकिन इसका जो ओरिजिन माना जाता है, इसका जो मान सकते हो कि जहां पे डेवलप हुआ, जहां पे फैला, that is in Mewar, Gujarat, Rajasthan वाली साइड आप मान सकते हो, वेस्टर्न साइड आप मान सकते हो। अब इसमें क्या था, सबसे पहले पाम लीव्स पे बनाया जाता था, उसके बाद इसे पेपर पे शिफ्ट कर दिया गया। और जो इसके मेन फीचर रहे कि नेचुरल सीन्स इसमें नहीं दर्शाए गए, आगे वाले जो पेंटिंग्स है ना उसमें नेचुरल सीन्स बड़े ज्यादा है। फिर जो आईज थी बल्जिंग आउट थी, बाहर की ओर निकली हुई थी। इसमें ना मेन चीज क्या थी, जो आईज थी ऐसे आप मान सकते हो कि थोड़ा सा ऐसे ये, हाँ ये फिश टाइप आप मान सकते हो, इस तरह की ये आईज बनाई गई थी, ठीक है। और जो एंगुलर फेस मतलब साइड एंगल दिया हुआ था पिक्चर का, आपको मैं इमेज दिखा देता हूं, ठीक है। ये आपका देखो ये आ गया फ्रंट एंगल, लेकिन अगर इसी को आप थोड़ा साइड एंगल दे दो, मतलब साइडली ऐसे बिठा दो, तो उसको हम बोलेंगे साइड एंगल। तो जो अपभ्रंशा था उसमें आपको एंगुलर फेस मिला, साइड एंगल मिला और डेकोरेटिव मार्जिन ये यूज किए, तो ये आपने याद रखने हैं, ठीक है। ये थे कुछ थोड़े से स्टार्टिंग में अभी। अब जो पेंटिंग की नई शुरुआत होनी है, that is at the time of Mughals, Mughals के समय में पेंटिंग की शुरुआत, ठीक है। अब मुगल एरिया में बात करते हैं। Mughal school of painting originate during the rule of Mughal emperor Akbar. Origin की बात करें तो इसका अकबर के समय में आपको ओरिजिन मिलेगा। आपको सबसे पहले सीक्वेंस पता होना चाहिए, ये प्रॉपर मैं एक कहानी की तरह सुनाने वाला हूं, ध्यान सुनना। सीक्वेंस क्या है, सबसे पहले आपके फर्स्ट मुगल एम्परर बाब, बाबर, बाबर के बाद आपके आगे हुमायूं, हुमायूं के बाद अकबर, अकबर के बाद जहांगीर, जहांगीर जी के बाद शाहजहां, शाहजहां के बाद औरंगजेब, ठीक है। बाबर जी जो थे उन्होंने पेंटिंग पे इतना फोकस नहीं किया, क्योंकि अभी शुरुआत हो रही है मुगल एम्परर की, उन्होंने फाइट पे फोकस किया। उसके बाद हुमायूं जी आए। ओरिजिन पहला हुमायूं जी पे डिपेंड करता है, ठीक है। अभी पेंटिंग हुई नहीं है, सिर्फ ओरिजिन, हुमायूं जी ने सिर्फ और सिर्फ ओरिजिन दिया। कैसे ओरिजिन मिला ध्यान से देखना।
हाँ ये रहा। A workshop of painting was established under the supervision of two painters of the Persian origin, Mir Sayyid Ali and Abdul Samad Khan, who formerly were employed by the Humayun. ठीक है, ये जो मेन थे, मतलब एक तरह का जो ओरिजिन है, जो माना जाता है, जहां से स्टार्ट हुई, शुरुआत हुई, वो किन्होंने की? मीर सैयद अली और अब्दुल समद खान जी ने की, और ये हुमायूं जी ने इन्हें एम्प्लॉय किया था। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ओरिजिन कहां से है, तो दैट इज फ्रॉम हुमायूं। ठीक है, लेकिन एक तरह का पेंटिंग का जो बनना स्टार्ट हुआ, it is from Akbar time. ठीक है, ये चीज आपने याद रखनी है। मुगल स्कूल ऑफ पेंटिंग जो थे, उन्हें जो, उन्होंने अपने जो इन्वेंशंस ली, जो पीछे से मटेरियल लिया, वो कहां से लिया? पर्शियन मिनिएचर से लिया। ठीक है, पर्शियन से उन्होंने अपनी रीत एक तरह से स्टार्ट की। और court events, hunting scene, historical events were the main subject of the miniature painting in the Mughal era. मतलब कि उनके जो दरबार था उधर का पिक्चर कोई बना दिया, दरबार में हाँ राजा बैठा हुआ है, साइड साइड पे उसकी प्रजा बैठी हुई है, उसके मंत्री बैठे हुए हैं, उसका सीन बना दिया, वो इसका मेन थीम था। हंटिंग सीन बना दिया, कोई राजा हंट कर रहा है तो उसका सीन हो गया, और हिस्टोरिकल इवेंट्स पे ये सीन बनाते थे। आगे बात करते हैं, अब हम इनका एक प्रॉपर सीक्वेंस वाइज पढ़ लेते हैं, कैसे कैसे इन्होंने शुरुआत की। मैंने आपको बताया बाबर जी सिर्फ और सिर्फ फाइटिंग में लगे रहे, उनमें कुछ पेंटिंग का आपको कुछ मिलेगा नहीं। फिर बाबर जी के बाद हुमायूं जी आए, तो हुमायूं जी में आ, आप देख सकते हो कि उनमें शुरुआत होती है, लेकिन पेंटिंग को इतना इन्फ्लुएंस नहीं बढ़ाया गया, उसको बढ़ावा नहीं दिया गया। एक तरह का सिर्फ और सिर्फ दो कोर्टियर्स आते हैं, दो पेंटर्स आते हैं, that is Mir Sayyid Ali and Abdul Samad Khan. अब इनहेरिटेंस मतलब एक तरह से जो आपको पेरेंट्स से मिले, तो वो ही पेरेंट्स से मिला, अकबर जी ने अब इसकी पेंटिंग की वाह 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 की। तो इधर अकबर जी क्या करते हैं देख सकते हैं। Akbar awarded the painters, looked upon the painting as a media of study and enjoyment, and he established karkhanas where the artists work and could develop their own style. अब ध्यान से देखिए शुरुआत कहां से होती है, अकबर जी के समय में। अकबर जी क्या करते हैं, उन्होंने सोचा, निर्णय किया, ऑर्डर दिया पेंटर्स को क्यों ना हम अवार्ड दें, जिसकी अच्छी पेंटिंग, एक जगह कंपटीशन, जिसकी अच्छी पेंटिंग, जो अच्छी पेंटिंग बनाएगा उसे अवार्ड मिलेगा। इससे क्या होगा, प्रोत्साहित मिलेगा, प्रोत्साहित होंगे लोग, पेंटिंग की ओर बढ़ेंगे। और looked upon the painting as a medium of study, क्योंकि वो क्या देखते थे, as a medium of study, वो पेंटिंग को देखते थे कि हाँ पेंटिंग हमें बहुत कुछ सिखाती है, बड़े से लेसन दे जाती है, तो हमें बहुत कुछ सुकून भी प्रोवाइड करती है, इंजॉयमेंट भी देती है। तो उन्होंने इस कारण इस पेंटिंग को अवार्ड सिस्टम भी रख दिया गया। और साथ में देखो बुलेट पॉइंट्स में लिखते रहो साथ साथ, अकबर का पहला पॉइंट आपका आ जाएगा मीडिया ऑफ स्टडी, उन्होंने माना पेंटिंग को, और साथ में अवार्ड सिस्टम लाया। ये दो बस अवार्ड सिस्टम लिखो बस। और तीसरा पॉइंट लिखो एस्टैब्लिश कारखानास, उन्होंने कारखानास एस्टैब्लिश किए ताकि उधर लोग प्रैक्टिस कर सके, अपने वर्क को और डेवलप कर सके। तो इस इन्हीं के टाइम पे कैलीग्राफी और थ्री डायमेंशन फिगर भी आगे बढ़ी। अब अकबर जी के बाद जहांगीर जी आए, तो जहांगीर जी ने क्या किया, was exceptionally great patron of painting and during reign Mughal painting reached its pinnacle. तो हाई लेवल पे कब पहुंची? जहांगीर जी के समय में। आप सभी को पता है नेचर के बहुत बड़े, आप मान सकते हो कि नेचर को बहुत ज्यादा बढ़ावा देते थे, नेचर की ब्यूटी को बहुत ज्यादा बढ़ावा देते थे। इन्होंने बहुत से अच्छे अच्छे फोर्ट्स बनाए, बड़े बड़े अच्छे अच्छे गार्डन्स बनाए, ठीक है। तो यही है the theme of the painting to this time was based on the events from Jahangir. वो अपनी लाइफ पे ही एक तरह की उनकी पेंटिंग बनती थी। और जो इनसे फेमस आर्टिस्ट है आपने याद रखना है, अब्दुल हसन, उस्ताद मंसूर, बिसान दास, ये आपके फेमस पेंटर है जो आपने याद रखना है। आपसे पूछे जा सकते हैं ये किनके टाइम के, कौन से मुगल एम्पायर के समय के पेंटर्स हैं। जो मैंने वही डाले जो एग्जाम में आपसे पूछे जा सकते हैं। ऐसे तो नाम बड़े साथ हैं, आप उनके नाम याद करोगे अपना नाम भूल जाओगे, ठीक है। तो यही नाम भी याद रखोगे तो काफी है, ठीक है। And he also emphasis on bringing naturalism, ठीक है। नेचर मैंने आपको बताया नेचर के बहुत बड़े भक्त थे ये। To the painting and being a naturalist he preferred the painting of flowers, trees, birds and animals. Next Shahjahan. Shahjahan ji ने फोकस किया आर्किटेक्चर पे एज कंपेयर टू पेंटिंग, ठीक है। आर्किटेक्चर पे उन्होंने फोकस किया, पेंटिंग को चलो बढ़ावा तो दिया है लेकिन आर्किटेक्चर रूप में दिया। उन्होंने अच्छी अच्छी बिल्डिंग्स बनाई, उन्होंने बिल्डिंग पे फोकस किया। Themes of this period consist of terraces, garden, musical parties, lovers, ठीक है। आपको पता है कि ये प्यार में बहुत ज्यादा विश्वास करते थे शाहजहां, तो लवर्स का आप मान सकते हैं कि उनका मेन थीम रहा। गार्डन, टेरेसेस और म्यूजिकल पार्टीज, आप देख सकते हैं सब कुछ लव, प्यार, प्यार वाली चीजों पे उन्होंने ज्यादा फोकस किया। Next one is Aurangzeb. Aurangzeb ji का क्या होता है, इधर से हमारा स्टार्ट होता है पेंटिंग का डाउनफॉल। पेंटिंग का क्या, मुगल एम्पायर का भी डाउनफॉल स्टार्ट हो गया था। तो उस समय में क्या होता है, Mughal emperor as he didn't support the painting, उन्होंने पेंटिंग को बढ़ावा ही नहीं दिया। अब बढ़ावा नहीं दिया तो जितने भी पेंटर्स थे, जितने भी कोर्टियर्स थे, वो छोड़ के चले गए, छोड़ के चल गए, आगे जाके फैल गए, कुछ चल गए वेस्ट, कुछ चल गए ईस्ट, कुछ चल गए साउथ। वो क्या हो गए, बंट गए, जहां जगह मिली चले गए। तो ये था औरंगजेब का समय। अब इसी तहत रीजनल स्कूल स्टार्ट हो गए, मतलब रीजन वाइज हमने बांट दिया। एक साइड हमारा आ गया राजस्थान का, जिसे हम राजपूत स्कूल ऑफ पेंटिंग भी कहते हैं, ठीक है, क्योंकि इन्हें बढ़ावा रा, राजपूत रूलर्स ने दिया था, किंग्स ने दिया था, ठीक है, राजस्थान साइड का भी बोल सकते हैं। और दूसरा है पहाड़ी, आप इधर देख सकते हो पहाड़ी school of painting, that is in sub Himalayan states of Himachal Pradesh and J and K. ये इसके बारे में पढ़ना है, फिर इसके बाद आपका टॉपिक खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो पढ़ते हैं, आज ही के लेक्चर में कवर अप करेंगे, चाहे ये लेंथी हो जाता है आज का लेक्चर, तो मैंने कवर अप करना है। मैं चाहता हूँ कि जल्द से जल्द आपका ये टॉपिक खत्म होए, बाकी दूसरे टॉपिक भी पकड़े, ठीक है। तो पहला पार्ट आता है, दो रीजन बन गए हैं अभी। औरंगजेब जी ने क्या किया, इसका बंटवारा कर दिया। उन्होंने बंटवारा नहीं किया, लेकिन उनकी कह सकते हो कि उनके एक्शंस ने कर दिया, उन्होंने इसको बढ़ावा नहीं दिया। तो क्या हुआ, उधर से कोर्टियर्स जो थे, पेंटर्स जो थे, चले गए दो जगह। एक आए राज राजस्थान वाली साइड, अनदर गोस टू पहाड़ी रीजन्स, ठीक है, जे एंड के भी उसमें आ गया, हिमाचल प्रदेश भी वो उस रीजन में आ गया। तो पहले पढ़ते हैं राजस्थान स्कूल ऑफ पेंटिंग या राजपूत स्कूल ऑफ पेंटिंग भी बोल सकते हो, ये दोनों सेम ही है, आपने याद रखना है। This style of painting originated in Rajasthan around the 16 and 17th century and had Mughal influence. तो इस पे इन्फ्लुएंस मुगल का ही पड़ा, ऑब्वियस ही बात है, मुगल से आए थे तो अपना उधर एक तरह से शान दिखा रहे थे कि हाँ मैं ऐसा करके आया हूं। अब इन्फ्लुएंस तो उधर ये है ना कि एक देश छोड़ के दूसरे देश चले गए, ठीक है, चाहे एक जगह से दूसरी जगह गए थे। मैं देश वर्ड इसलिए यूज कर रहा हूं क्योंकि उस टाइम पे हमें पता नहीं होता था कि उस दूसरी जगह पे क्या हो रहा है, हम उस पर्टिकुलर रीजन में ही कैद रहते थे। तो अब वो राजस्थान वाली साइड चले गए, राजस्थान वाली साइड पे अब वो लोगों में बता रहे हैं पेंटिंग होता क्या, तो उस पेंटिंग में ऑब्वियस ही बात है किसका इन्फ्लुएंस होगा, मुगल का होगा, ठीक है। तो मुगल का इन्फ्लुएंस था। The typical style of painting with the some common sense is uh, in every Rajput school and illustration were mostly based on the themes. और इसका जो मेन थीम रहे that is Ramayana and Mahabharata, ठीक है। The various centres of Rajput are as follow, ठीक है, इनके स्कूल्स के जो कुछ वेरियस स्कूल्स हैं, सेंटर्स हैं, वो हम पढ़ लेते हैं। First one is Mewar. This school of painting opposing to other Rajput painting focused upon the conservatism, uh, conservatism style and try to avoid the influence of Mughal. अब मेवाड़ वाले बोलते हैं हम तो मुगल को छोड़ के आए हैं, तो उनका इन्फ्लुएंस नहीं रहने देंगे, तो उन्होंने अपना कंजर्वेटिज्म स्टाइल स्टार्ट किया, ठीक है। अब मेवाड़ स्कूल के जो मेन एग्जाम्पल गिने जाते हैं that is Chavand Ragmala. Ragmala आपने याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, ये इसका मेन एग्जाम्पल रहेगी, इंपॉर्टेंट पेंटिंग रहेगी जिसमें राग पे फोकस किया। मैंने आपको बताया स्वर, ताल और राग, तो ये जो था आपका मेवाड़ स्कूल में चवंद, आपसे पूछा जा सकता है जो एमसीक्यू इसमें से पता क्या आएगा, एमसीक्यू आएगा चवंद रागमाला कौन से स्कूल से नाता रखती है, तो आपने बताना सर मेवाड़। मेवाड़ कौन से स्कूल के अंडर आता है, that is your Rajasthan school, ठीक है।
Mewar style saw many ups and down, तो इस टाइम पे इन्होंने बहुत अप एंड डाउन देखे, कभी आगे बढ़ रही थी कभी घट रही थी, कोई डिक्लाइन हो रहा था, तो ये चीज इंपॉर्टेंट थी बस। अब अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट जो, अ, स्कूल ऑफ पेंटिंग है दैट इज कृष्ण नगर, ठीक है, किशनगढ़। किशनगढ़ में क्या था, in this style of painting a fusion of Mughal and regional style can be seen, and जो बोल्ड किया हुआ है the most important love between the Radha and Krishna were depicted in this painting. इस स्टाइल में राधा कृष्ण जी का प्यार को व्यक्त किया गया, दर्शाया गया। और किशनगढ़ में ही एक इंपॉर्टेंट पेंटिंग बनी, बनी थानी पेंटिंग, वो मैं आपको नीचे दिखाता हूं। ये रहा बनी थानी पेंटिंग, आप देख सकते हो, ठीक है, ये आपकी बनी थानी पेंटिंग है। तो बनी थानी पेंटिंग में क्या था, इसे हम इंडियाज मोनालिसा पेंटिंग भी कहते हैं। जैसे एक मोनालिसा पेंटिंग है made by Vasco da Gama, लेकिन इंडियाज मोनालिसा किसे कहते हैं ये आपसे पूछा सकता है, दैट इज बनी थानी पेंटिंग। और ये कौन से स्कूल के अंदर आती है, किशनगढ़। इंपॉर्टेंट है, ये एमसीक्यू आ चुका हुआ है, बता दूं मैं, ये जो मैंने अभी लास्ट ये वाला पॉइंट बोला ना, ये एमसीक्यू आ चुका हुआ है। इंडिया मोनालिसा पेंटिंग कौन सी है, that is a Banithani painting. और ये जो बनीथानी पेंटिंग है इसे बनाने वाले कौन है, सावंत सिंह, उसके लीड, लीडिंग पेंटर थे इस समय के। और ये जो बनीथानी पेंटिंग है कौन से स्कूल से नाता रखते हैं, दैट इज किशनगढ़। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट वन इज अ बूंदी, ठीक है। The painting in Bundi started as, ये चलो ये डेट इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, आगे आपकी बात करते हैं। Painting showing Bhairavi Ragini in Allahabad museum is considered one of the earliest example. देखो जो एक एक एग्जांपल दिए ना ऊपर, देखो मैंने पहले एग्जांपल क्या दी थी, फिर से देखो मेवाड़ की मैंने दी चावंत रागमाला। जो ये मत सोचो कि एमसीक्यू नहीं आएगा, आने के चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं। कृष्णगढ़ के आगे बनी थानी पेंटिंग और थर्ड वन मैंने बताई बूंदी, तो बूंदी का आपका आ गया, अ, बैरावी रागिनी, ठीक है। तो उधर, अ, इसकी एग्जांपल क्या आ गई, बैरावी रागिनी, जो, अ, इलाहाबाद म्यूजियम में अभी भी है। और Bhairavi Ragini is commonly represented by young heroine. अब इस पेंटिंग में क्या था, एक यंग हीरोइन है, एक, अ, औरत है, आप मान सकते हो, worship, uh, worshipping at a temple dedicated to the Hindu god Shiva, ठीक है। शिव जी को वो, अ, वर्शिप करते हुए दिखाया गया। ऊपर मैं आपको दिखा देता हूं, ये आप देख सकते हो। आपसे पूछा जा सकता है कौन सी पेंटिंग में वुमेन, अ, वर्शिप क-, करती हुई दिखाई गई है ऑफ लॉर्ड शिवा, तो ये आपने बताना है in, uh, the Bundi school of painting. The Mughal influence is visible in the painting of Bundi style in terms of refined drawings of faces and an element of naturali-, naturalization in present in the painting of the trees. अगला जो स्कूल आता है दैट इज अ पहाड़ी स्कूल ऑफ पेंटिंग, ठीक है, पहाड़ी, पहाड़ी इलाके, माउंटेनियस रीजन। तो माउंटेनियस रीजन में कौन कौन से स्टेट आ गई, एक हिमाचल प्रदेश हो गया और एक हमारा प्यारा J&K।
Which were under the patronage of Mughals are known as Pahadi painting. Since the Pahadi Rajas had the family relation with Rajput kings of uh, Rajasthan, thus these painting were heavily influenced by the Rajput style of painting. मैंने अभी आप तक क्या स्टोरी पहुंचाई सर? आपने बताया डेट औरंगजेब जी ने इसे बढ़ावा नहीं दिया, तो उससे क्या हुआ, जो पेंटर्स थे, जो कोर्टियर्स थे, अलग-अलग दिशा में चले गए। कुछ राजस्थान चले गए तो कुछ पहाड़ी इलाकों में चले गए। तो राजस्थान में उन्होंने मुगल इन्फ्लुएंस देखा, राजस्थान में मुगल इन्फ्लुएंस देखा तो राजस्थान से जो थोड़े राजपूत थे वो पहाड़ी इलाके में आए, क्योंकि उनका उधर नाता था। तो उधर नाता था, उनका रिलेशन था, तो उधर कौन सा इन्फ्लुएंस मिला? राजपूत रिलेशनशिप मिला। कहां पे? पहाड़ी स्कूल। तो this school of painting flourish during 17 to 19। और इस जो पहाड़ी स्कूल है इसको मैंने दो हिस्सों में बांटा है। First one is Basohli Kullu style and Guler Kangra style. ये दो स्टाइल आपने याद रखना है। आपसे पूछा जा सकता है कि जो आपका ये है पहाड़ी स्कूल है, इसको कौन से दो हिस्से हैं इसके? Basohli and Kullu style and then another one is Guler and Kangra style. अब बात करें Basohli, Basohli is in J and K, आप सभी को पता है कठुआ डिस्ट्रिक्ट में, UT of J and K is known for Basohli painting. This town has created a wonderful Devi series, magnificent series of manifestation of supreme goddess. तो इसमें आप मान सकते हो गॉडेस दिखाई गई है इस पेंटिंग में, तो उनके देवी जी के सीरीज पे डिपेंड करता है ये। It is also known known for the magnification magnificent depiction of Rasam Anjari text. ठीक है, अब ये मोस्ट इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्यों? क्योंकि बसोली किससे नाता रखता है? जे एंड के से, और जे एंड के का पेपर है भाई, तो जे एंड के में तो आएगा। तो ये क्वेश्चन आने के सबसे ज्यादा चांसेस हैं। आपने याद रखना है डेट रसम रसमजरी, ये क्वेश्चन आ चुका हुआ है। डेट रसमजरी टेक्स्ट किससे नाता रखते हैं? That is Basohli painting. इसमें आपको इसकी कला दिखाई दिखाई जाएगी। तो ये किसके द्वारा रचित है? That is Banu Datta. Banu Datta. इसमें उन्होंने ये एक उनकी लव पोएट्री है, इसमें आप देख सकते हो राधा कृष्ण जी का भी जिक्र है। ठीक है, तो ये एक लव पोएट्री है under the rule of Raja Kripal Pal of Basohli. ठीक है, ये भी चीज आपने याद रखनी है। तो ये देख सकते हो, आगे आगे बढ़ते हैं, आप देख सकते हो इधर ये आपका आ गया लव दिखाते हुए राधा कृष्ण जी का, तो ये ज्यादातर उसी पे बेस्ड है, आपने याद रखना है। आगे बात करते हैं गुलेर कांगड़ा स्टाइल, खत्म है, घबराओ मत, खत्म कर रहे हैं। तो गुलेर कांगड़ा स्टाइल में क्या आता है? Is a synthesis of Mughal and Basohli school is realised and the drawing is light and fluid poses of gestures playing important role in portrayal of individuals. This style highlighted the stylishness and beauty of Indian women. तो इसमें भी इंडियन वुमेन को दर्शाया गया और इसके जो मेन आर्टिस्ट रहे राजा संसार चंद, आपने ये याद रखना है, राजा संसार चंद गुलेर कांगड़ा स्टाइल से नाता रखते हैं या कांगड़ा स्टाइल से आप मान सकते हो। And abundance of flowering plants and creepers, streams and brooks are featured in Kangra painting. Later it also depicted lightning, storm and मतलब नेचर, मेन चीज इसमें नेचर रहा। आप देख सकते हो वुमेन पे ज्यादा फोकस रहा, वुमेन स्टाइल पे ज्यादा फोकस रहा in Kangra style of painting. ये चीज आपने थोड़ा इंपॉर्टेंट याद रखनी है, बाकी आप नोट्स बनाते रहिए। अब बात करते हैं जो हमने पढ़ा है, सर याद कितना रहा? तो याद रहे कितना रहा, अभी देखो सब कुछ याद आएगा जब आपके सामने एमसीक्यू होंगे, एलिमिनेशन मेथड से करेंगे आपको अपने आप पता चल जाएगा। Which of the following Rajasthani style of painting is the best known for its Bani Thani painting? मैंने अभी आपको बताया बनी थानी पेंटिंग जो थी that is your India's Mona Lisa, India की मोनालिसा, तो वो इंडियन मोनालिसा कहलाती है। तो वो कौन से स्कूल से नाता रखते हैं, कौन से स्टाइल से नाता रखते हैं? That is your Kishangarh. ये आपने याद रखना है। होप सो सभी को पता चल गया होगा, आपका सही आंसर होगा इसका। सेकंड क्वेश्चन अच्छे लेवल का क्वेश्चन है, इस तरह के आजकल क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। कौन सा ऊपर ये जो following of the following statements are correct. तो Nihal Chand was the famous artist of Kishangarh style. Yes sir, Nihal Chand जो था किशनगढ़ ऑफ स्टाइल का, आपने ये भी पॉइंट अपना नोट डाउन कर लेना, ये थे, मैं बोलना भूल चुका हूं तो लिखना भी भूल चुका था। The painting of this Kishangarh essentially depict Radha and Krishna as divine lover. So Kishangarh में अभी मैंने आपको बताया कि लव पे ज्यादा डिपिक्शन थी, उसे ज्यादा दर्शाया गया। तो किशनगढ़ में आपको राधा कृष्ण जी का डिवाइन लव भी दर्शाया, दर्शाता हुआ दिखेगा। तो इसका आंसर क्या रहेगा, both first and second. Third question की बात करते हैं, the Rajasthani painting were developed under the rule of which king. अभी मैंने आपको बताया दैट राजस्थानी पेंटिंग का ही दूसरा नाम है Rajput painting, Rajput school of painting. तो ऑब्वियस ही बात है राजपूत किंग्स ने बनाया होगा, तो इसका आंसर क्या रहेगा, बी वन। आगे बात करते हैं डी का, फोर्थ क्वेश्चन। फोर्थ क्वेश्चन में बोलता है Mughal painting influenced which of the following painting school. तो मुगल पेंटिंग में आपको मैं बता दूं मुगल पेंटिंग ने किस किस को इन्फ्लुएंस किया। सबसे पहले सर उसने राजस्थानी पेंटिंग को किया। राजस्थानी पेंटिंग के साथ साथ जो राजस्थानी पेंटिंग था उसे पहाड़ी इन्फ्लुएंस मिला, तो ऑब्वियसली बात है उस पर मुगल इन्फ्लुएंस भी होगा, तो ये दोनों तो ठीक है। और उस पर पटना कलम का भी इन्फ्लुएंस, जो पटना कलम थी उस पर भी इन्फ्लुएंस पड़ा आपका मुगल पेंटिंग का। लेकिन अगर बात करें थानका स्कूल, ये आप देखो एडिशनल पॉइंट आपको एमसीक्यू में बड़े बार मिल जाते हैं। ये जो थानका स्कूल है it is related to Ladakh, इसमें क्या था, चाइनीज इन्फ्लुएंस था। इसमें क्या था, चाइनीज इन्फ्लुएंस था। इसमें अगर चाइनीज इन्फ्लुएंस था तो ये तो ऑप्शन गलत है, तो first second and third are the right one. तो आंसर क्या देगा, only first second and third. आगे बात करते हैं आज का fifth question, last question, Mughal style of painting was started by. ठीक है, ध्यान से देखो answer, Mughal style of painting किसने स्टार्ट की? असली में वो जो पेंटिंग थी, ठीक है, पेंटिंग उनसे स्टार्ट नहीं हुई थी, एक तरह की उधर से शुरुआत हुई थी। तो शुरुआत मानी जाती है हुमायूं जी के समय में, क्योंकि उन्होंने, मैंने अभी आपको बताया हुमायूं जी ने क्या किया था, उनके समय में दो हमारे जो थे, दैट इज योर, ये दिखाता हूँ, हाँ, मीर सैयद अली एंड अब्दुल समद खान, उस टाइम पे उन्होंने एम्प्लॉय किए थे। और आगे जाके इन्हीं को, जो इनके सन आ रहे थे दैट इज अकबर, उनको इनका इन्फ्लुएंस मिला। ठीक है, होप सो क्लियर होगा। तो यही थे आज के कुछ इंपॉर्टेंट MCQ, इंपॉर्टेंट लेक्चर। कल के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे कुछ फोक पेंटिंग्स। ठीक है, तो होप सो समझ आया होगा, कुछ हद तक समझ आया होगा। मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया था डैट ये टॉपिक थोड़ा सा लेंथी है, थोड़ा सा बोरिंग है, but I give my 100%। मैंने अपनी ओर से 100% कोशिश की है कि आप तक ये लेक्चर ईजीएस्ट वे में पहुंचा सकूं। तो फिर इधर ही अपना सेशन एंड करते हैं। होप सो आपको समझ आएगा। मैं भी थक चुका हूं, अब वीडियो एंड करके पानी पीऊं। तो आज के लिए इतना ही गाइस, मिलते हैं कल अपने नए लेक्चर में जिसमें हम डिस्कस करेंगे योर फोक पेंटिंग्स। तो thank you guys, have a good day.